के Commander इन Chief ने Washington Post को एक इंटरव्यू दिया। इसमें उन्होंने दावा किया कि यूक्रेन को जंग जीतने वाले हथियार नहीं दिए जा रहे हैं। अब इसका क्या मतलब निकाला जाए, क्योंकि यूक्रेन को हर हफ्ते एक लाख तोप के गोले चाहिए, लेकिन ये उनको नहीं मिल पा रहे हैं। अब Putin की फोर्स इतनी खतरनाक हो चुकी है कि यूक्रेन के एक हजार सैनिक हर हफ्ते मारे जा रहे हैं।
आखिर सोलह महीने की भीषण जंग के बाद राष्ट्रपति zelensky और यूक्रेनी सेना के कमांडर जनरल ज़ालुज़नी को यह क्यों कहना पड़ रहा है कि यूक्रेन अमेरिका की वजह से हार रहा है? क्या वाकई में अमेरिका यूक्रेन को जंग जीतने वाले हथियार नहीं दे रहा है? मस्त पड़ा जनरल, खून से लथपथ यूक्रेन। चार जून से अब तक ऐसी क्या वजह रही है कि यूक्रेनी सेना का रूस के खिलाफ काउंटर अटैक लगातार कमजोर पड़ता जा रहा है? आखिर अमेरिका के टॉप जनरल मार्क मिले को यह क्यों कहना पड़ा कि यूक्रेन के काउंटर अटैक में सिर्फ खून ही खून है, जहां यूक्रेनी सेना को भारी नुकसान हो रहा है? अमेरिका का धोखा, यूक्रेन की मौत का तमाशा। पैंतालीस साल के zelensky जिस वक्त यूक्रेन के जनरल और कमांडरों से युद्ध का अपडेट लेते हैं तो यूक्रेनी जनरल और कमांडर zelensky के सामने एक ही रोना रोते हैं कि रूस को हराने और खदेड़ने के लिए जो हथियार nato के इकतीस देशों ने मिलकर दिए हैं, उन हथियारों से यूक्रेन जंग नहीं जीत सकता है। हैरानी की बात तो यह है कि यूक्रेन को छह सौ तरह के घातक हथियार मिल चुके हैं जो लगभग पंद्रह लाख करोड़ की कीमत के हैं, लेकिन उसके बावजूद यूक्रेनी सेना के उनचास साल के commander in chief general Zaluzhny का साफ कहना है कि यूक्रेन को अभी वो हथियार नहीं मिले हैं जिसके दम पर रूस को हराया या खदेड़ा जा सके। अमेरिका का धोखा, यूक्रेन की मौत का तमाशा। यूक्रेन सेना के commander in chief general Valery Zaluzhny ने अमेरिका की पोल खोल कर रख दी है। ज़ालुज़नी का दावा है कि जंग जीतने वाले सबसे घातक हथियार अब तक अमेरिका ने नहीं दिए हैं। ज़ालुज़नी ने यहां तक दावा किया है कि अमेरिका के जनरलों ने वादा किया था कि वो हफ्ते के सात दिन चौबीस घंटे लगातार यूक्रेन की हर तरह से मदद करेंगे, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। जनरल ज़ालुज़नी के मुताबिक हर हफ्ते एक लाख तोप के गोलों की जरूरत यूक्रेन की सेना को है, लेकिन एक लाख गोले नहीं मिल रहे हैं, जिसकी वजह से एक हजार यूक्रेनी सैनिक मारे जा रहे हैं।
ज़ालुज़नी का यहां तक दावा है कि यूक्रेन को अभी तक एफ सिक्सटीन लड़ाकू विमानों के देने पर फाइनल फैसला नहीं लिया गया है, जिसकी वजह से काउंटर अटैक रूस के खिलाफ काफी धीमा चल रहा है। जनरल वालेरी ज़ालुज़नी का यहां तक दावा है कि इसीलिए यूक्रेनी सेना को पांच सौ मीटर यानी आधी किलोमीटर की दूरी पर कब्जा करने में काफी खून बहाना पड़ रहा है। मस्त पड़ा जनरल, खून से लथपथ यूक्रेन।
Нашої розвідки, ГУР, зовнішньої розвідки, розвідки прикордонників, доповідь керівника ес бе у. Дуже уважно аналізуємо кожен факт і будь-які перспективи по всім напрямкам. Рішенням Ставки головкому Залужному та генералу Наєву доручено посилити північний напрямок, щоб гарантувати спокій.
शायद सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद ये ऐसा पहला युद्ध है जहां एक देश यानी रूस इक्यासी देशों से जंग कर रहा है। nato के इकतीस और पश्चिम के पचास देश मिलकर इस वक्त यूक्रेन को अंधाधुंध हथियार देने में जुटे हैं। हालात ये हो गए हैं कि इस वक्त यूक्रेन दुनिया का इकलौता ऐसा देश है जो छह सौ तरह के हथियारों के साथ रूस के खिलाफ जंग कर रहा है। यहां तक कि दुनिया की सबसे ज्यादा एंटी टैंक मिसाइलें भी इस वक्त यूक्रेन के पास पहुंच चुकी हैं। लेकिन हैरानी की बात यह है कि जो यूक्रेन दावा कर रहा है कि उसने रूस के दो लाख तीस हजार से ज्यादा सैनिकों को मार डाला है, वो यूक्रेन पूर्वी और दक्षिणी यूक्रेन से अब तक रूस को नहीं खदेड़ पाया है। यूक्रेन का दावा है कि उसने रूस के लगभग चार हजार टैंक, सात हजार छह सौ से ज्यादा बख्तरबंद, तीन हजार आठ सौ से ज्यादा तोपखाना और तीन सौ अठारह लड़ाकू विमान को तबाह कर डाला है। इस बीच अमेरिका ने इशारों ही इशारों में यूक्रेनी सेना पर सवाल खड़े कर दिए हैं। अमेरिका का साफ कहना है कि यूक्रेन के काउंटर अटैक का कमजोर होना पूरी दुनिया को निराश कर रहा है। वहीं अमेरिका के टॉप जनरल मार्क मिले ने यूक्रेन के काउंटर अटैक को लेकर क्या कहा, जरा यह भी जान लीजिए। अमेरिका के जनरल मार्क मिले यूक्रेनी सेना को दी जाने वाले हथियारों पर निगरानी रख रहे हैं। मार्क मिले ही उस अमेरिकी टीम का प्रमुख हिस्सा है जो तय करती है कि यूक्रेन को कौन से और कितने हथियार देना चाहिए। जनरल मार्क मिले ने साफ कहा है कि यूक्रेन का काउंटर अटैक बेहद खूनी होने वाला है, जो काफी वक्त तक चलेगा। मार्क मिले कहना चाह रहे हैं कि यूक्रेन को अभी और ज्यादा खून बहाने की जरूरत पड़ेगी, क्योंकि पुतिन का रूस यूक्रेन के पांचवें हिस्से पर कब्जा करना चाह रहा है। जनरल मार्क मिले ने वॉशिंगटन में नेशनल प्रेस क्लब को बताया कि यूक्रेन का जवाबी हमला लगातार आगे बढ़ रहा था। जानबूझकर बहुत कठिन इलाकों में जंग की जा रही है। यहां हर दिन पांच सौ मीटर, एक हजार मीटर और दो हजार मीटर के इलाके पर कब्जे की जंगें हो रही हैं, जो बेहद खूनी हो चुकी हैं।
मस्त पड़ा जनरल, खून से लथपथ यूक्रेन। कुछ डिफेंस एक्सपर्ट्स का यहां तक दावा है कि यूक्रेन जंग को तब तक नहीं रोकना चाहता है जब तक यूक्रेन को nato में शामिल नहीं कर लिया जाता है। अगर यूक्रेन अभी रूस से शांति समझौता करता है या फिर सरेंडर करता है तो फिर nato के लिए यह बड़ा मुश्किल होगा कि हारे हुए, पिटे हुए और हांफते हुए यूक्रेन को nato का मेंबर बनाया जाए। यही वजह है कि युद्ध बेहद लंबा चलेगा। अमेरिका के रक्षा लॉयड ऑस्टिन ने साफ कहा है कि युद्ध मैराथन की रेस की तरह लंबा चलेगा।
And Ukraine's fight is a marathon and not a sprint. So we will continue to provide Ukraine with the urgent capabilities that it needs to meet this moment, as well as what it needs to keep itself secure for the long term from Russian aggression. And make no mistake, we will stand with Ukraine for the long haul. You can see that commitment in our ongoing security assistance to Ukraine. Last week, the United States announced a new package of more than two billion dollars.
Defence experts के मुताबिक रूसी सेना पर यूक्रेन का काउंटर अटैक उसके लिए सुसाइड मिशन साबित होगा, क्योंकि Putin के रूस ने पिछले पांच महीनों में जबरदस्त तैयारी कर ली है। इस वक्त हर महीने रूस लंबी दूरी की सत्तर से ज्यादा हाइपरसोनिक मिसाइलें बना रहा है, जबकि रूस के पास रिजर्व में सात हजार टैंक मौजूद हैं जो यूक्रेन को पूरी तरह कुचलने के लिए काफी हैं। इसके अलावा सुखोई और मिग सीरीज के सात सौ से ज्यादा फाइटर जेट और बॉम्बर यूक्रेन के शहरों के चीथड़े उड़ा रहे हैं। ऐसे हालात में यूक्रेन का काउंटर अटैक वॉर एक्सपर्ट की समझ से बाहर है, जबकि zelenskyy का मानना है कि अगर अभी रूसी सेना पर काउंटर अटैक नहीं किया तो रूस कुछ हफ्तों में ही राजधानी कीव पर भी कब्जा कर लेगा। zelenskyy का यही डर और खौफ यूक्रेन के काउंटर अटैक की पोल खोल रहा है। अमेरिका का धोखा, यूक्रेन की मौत का तमाशा।
Никому ничего не обязаны объяснять, давать какие-то заверения. Мы действуем транспарентно. На эту тему высказывался президент, на эту тему высказались все политические силы нашей страны. Если у кого-то на Западе есть какие-то сомнения, ну, это, это ваша проблема. У нас у самих серьезнейшие сомнения в адекватности.
आप इसी से अंदाजा लगा सकते हैं कि अमेरिका, फ्रांस, ब्रिटेन, जर्मनी जैसे इकतीस NATO देशों से ट्रेनिंग लेकर आए जो यूक्रेनी सैनिक इस वक्त रूस के खिलाफ काउंटर अटैक कर रहे हैं, वो बेहद धीमी रफ्तार से आगे बढ़ रहे हैं ताकि कम से कम यूक्रेनी सैनिक मारे जाएं। यूक्रेन की सेना अभी तक रूस की फर्स्ट डिफेंस लाइन को भी नहीं छू पाई है, जबकि zelenskyy अभी भी दावा कर रहे हैं कि यूक्रेन का काउंटर अटैक रूस पर भारी पड़ रहा है।
Сьогодні фронт, Донеччина, Запоріжжя, наші воїни, наші передові позиції, напрямки активних дій на фронті. Сьогодні по всіх напрямках у наших воїнів було просування вперед, і це щасливий день. Я побажав хлопцям побільше таких днів. Був підрозділом Хортиці, які відзначились в битві за Бахмут, героїчно відзначились. Молодці воїни.
Putin अपने जनरलों के साथ पूरा हिसाब लगा चुके हैं कि यूक्रेन को कब तक युद्ध में खींचना है, क्योंकि रूस को अच्छी तरह से एहसास हो चुका है कि अगर इस वक्त जंग रोकी तो यूक्रेन को जिंदा होने का मौका मिल जाएगा और NATO भी रूस के खिलाफ और ज्यादा बेहतर तैयारी में जुट जाएगा। इसीलिए Putin ताबड़तोड़ हमले पूर्वी यूक्रेन पर कर रहे हैं। अगर चार जून से हिसाब लगाएं, जिस दिन से यूक्रेन ने रूस के खिलाफ काउंटर अटैक शुरू किया था, तो अब तक यूक्रेन के दस से बारह हजार सैनिक मारे जा चुके हैं।
А это не шутка, не ирония, понимаете? Ведь э, на пьедестал почета в качестве героев Украины возведены сегодня, возведены сегодня э, неонацисты, последующие Гитлера.
Zelenskyy भले ही पूर्वी यूक्रेन में अपनी जीत के दावे करें, लेकिन Bakhmut, Crimea, Donbas, Donetsk, Kherson, Kharkiv, Mykolaiv, Zaporizhzhia और लुहांस्क ओब्लास्ट ये वो इलाके हैं जहां यूक्रेन रूस के खिलाफ सबसे ज्यादा हमले कर रहा है। लेकिन दिक्कत यह है कि यूक्रेनी सेना अभी तक रूस की फर्स्ट डिफेंस लाइन को टच तक नहीं कर पाई है। इसीलिए अब कहा जाने लगा है कि चार हफ्ते से चल रहा यूक्रेन का काउंटर अटैक फेल हो चुका है। इधर जिस तरह से यूक्रेन के जनरल ज़ालुज़नी अमेरिका के पोल खोल रहे हैं, उससे साफ पता चलता है कि यूक्रेन अब हार की कगार पर पहुंच चुका है।